नमस्कार, आपका स्वागत है gkinmarwadi के इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज से हम जो है Rajasthan कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2021 के अंदर जो है मॉडल पेपर एक को जो है डिस्कस करने वाले हैं और इसी प्रकार के daily model paper model paper अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे gkinmarwadi के इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सुबह आठ बजे और रात नौ बजे जो है इन टेस्ट सीरीज को जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को परख सकते हैं। तो इसके अंदर जो है हम सबसे पहले आज से एक से पचास के क्वेश्चन इसके अंदर डिस्कस करेंगे और इक्यावन से सौ के क्वेश्चन हम दूसरे मॉडल पेपर में इसी प्रकार से पचास पचास क्वेश्चन की सीरीज शुरू करने वाले हैं साथियों। तो आज पहला प्रश्न आपके सामने रखने हैं। पहला प्रश्न स्क्रीन के ऊपर है, देखिए डीएनएस क्या है? Distributed hierarchical naming system, vertical naming system, horizontal naming system या क्लाइंट सर्वर सिस्टम। तो इसका सही उत्तर होगा आपके सी, हॉरिजॉन्टल नेमिंग सिस्टम। दूसरा प्रश्न है, टेलनेट सेवा के द्वारा हम क्या चलाते हैं? तो इस प्रश्न का आपके राइट आंसर होगा रिमोट प्रोग्राम। टेलनेट सेवा के द्वारा हम रिपोर्ट रिमोट प्रोग्राम चलाते हैं। तीसरा देखिए आप, वर्तमान में आईपी एड्रेस होता है, तो इस प्रश्न का आपके राइट आंसर होगा ए, चार बाइट का। वर्तमान में जो आईपी एड्रेस होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस, वो आपके चार बाइट का होता है। चौथा प्रश्न है, इंटरनेट स्विचिंग काम में लेता है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके पैकेट। इंटरनेट पैकेट स्विचिंग जो है वो काम में लेता है। पांचवा प्रश्न है, एचटीएमएल में एक लिंक को दूसरे यूआरएल के साथ जोड़ने हेतु किस टैग का प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ए, ए यानी एंकर टैग। ठीक है, ए और इसको वापस फिर ऐसे लिखा जाता है ए और ये वापस ए ऐसे ऑफ होता है, इसको हम एंकर टैग कहते हैं। प्रश्न संख्या छह है, एक प्राइवेट आईपी एड्रेस है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस कौन सा है इनमें से? तो इसका प्रश्न का उत्तर होगा आपके डी, एक सौ बानवे दशमलव एक सौ अंठानवे दशमलव चौबीस दशमलव तैंतालीस। ठीक है, तो डी वाला ऑप्शन सही है। सातवां प्रश्न है, वेब को एक्सेस करने है तो प्रोग्राम की आवश्यकता होती है, तो कौन सा प्रोग्राम आवश्यकता होगी? तो ये आपका ब्राउजर, यानी वेब यानी इंटरनेट पर जो वेबसाइट्स वगैरह है उसको हम सर्च करने के लिए ब्राउजर के प्रयोग करते हैं। आठवां प्रश्न है, जब इंटरनेट डाटा आपका कैंपस छोड़ता है तो यह सामान्यतः अपने गंतव्य स्थान पर जाने से पहले कहां पर जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा बी, आपके नेटवर्क एक्सेस पॉइंट। नौवां प्रश्न है, अमेजॉन डॉट कॉम निम्न मॉडल पर, निम्न मॉडल का प्रकार है। अमेजॉन डॉट कॉम निम्न मॉडल का प्रकार है, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके B, B to C, business to customer. दसवां प्रश्न है, पीपीपी क्या है? पीपी के, पीपीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके B, point to point protocol. ग्यारह प्रश्न है, एक इंटरनेट एड्रेस के द्वारा दिया जाता है, तो इस प्रश्न का आपके उत्तर होगा C, intern I inter N I C, inter network interface card N I C का। और फिर है बारह प्रश्न देखिए आपके, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन है? Bill Gate, Robert Tenenbaum, Tim Berners Lee या इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके सी, टिम बर्नर्स ली। तेरह प्रश्न है, वेब डिजाइनिंग में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? C plus plus, Fox Pro, H T M, T F T M L या एच टी एम एल। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके डी, एच टी एम एल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपके चौदह प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। निम्न में से एक वेब ब्राउजर है, Netscape, world wide web, launcher या वेब क्राउलर। तो इस प्रश्न का आपके उत्तर देखिए, इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ए, नेटस्केप जो है एक वेब ब्राउजर है। वेब ब्राउजर क्या काम आता है, एक प्रोग्राम होता है जो इंटरनेट से जो वेबसाइट होती है उसको सर्च करने में और आपके सामने जो है उसको लोड करने में हेल्प करता है। पंद्रह प्रश्न है, डॉट नेट किस कंपनी का उत्पाद है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा सी, आपके माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का उत्पाद है या प्रोडक्ट है। सोलह प्रश्न है, वेब मानक कौन बनाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके B, the world wide consortium जो होता है वो वेब मानक बनाता है। सत्रहवां प्रश्न है, इंटरनेट के माध्यम से आपके कंप्यूटर में अनाधिकृत यानी बिना पहुंच के, ठीक है, जिसको आप अलाउ नहीं करना चाहते या जिसको आप अंदर जो है प्रवेश नहीं करवाना चाहते हैं, तो वे जब एक्सेस जो प्रवेश करते हैं उसको हम जो है अनाधिकृत कहते हैं, अनऑथोराइज्ड। इंटरनेट के माध्यम से आपके कंप्यूटर में अनाधिकृत एक्सेस वर्जित करना किसका मुख्य उद्देश्य है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा बी, फायरवॉल। आपने कंप्यूटर चलाया होगा उसके अंदर फायरवॉल आता है आपके कंट्रोल पैनल में, वो जो है बाहर से जो भी अन अनऑथोराइज्ड या बिना काम के जो प्रोग्राम होते हैं उनको आपके कंप्यूटर में प्रोग्राम प्रवेश करने से ये रोकता है। अठारह प्रश्न देखते हैं हम। अठारह प्रश्न है, देखिए, निम्न में से कौन सा एक विशिष्ट वेब पेज और उसके वेब पर उसके वेब पर कंप्यूटर की पहचान करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके डी, डोमेन नेम, ठीक है ना। डोमेन नेम जो होता है विशिष्ट वेब पेज और उसके वेब पर कंप्यूटर की पहचान करता है। उन्नीसवां प्रश्न है, ईमेल पतों को किस चिन्ह के द्वारा यूजर नेम के नाम को आईएसपी से अलग करता है? आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है। तो इस बी का ये होगा जो है बी, इसका सही उत्तर है। एज रीड या एट द रेट जो होता है वो यूजर नेम को आईएसपी से अलग करता है। बीसवां प्रश्न है, देखिए, टेक्स्ट में वर्णित मेल सर्वर प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। टेक्स्ट में वर्णित मेल सर्वर प्रोटोकॉल का उपयोग कौन करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर है C P O P, post office protocol, ठीक है। आगे का प्रश्न देखिए आप, इक्कीसवां प्रश्न, एक बड़े समूह, एक बड़े समूह, एक बड़े समूह को एक ही समय ईमेल भेजने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग हो सकता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा लिस्ट सर्व सॉफ्टवेयर का उपयोग होता है। बाईसवां प्रश्न देखिए, अवांछित वाणिज्यिक ईमेल को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा सी, स्पैम के नाम से जाना जाता है। तेईसवां प्रश्न देखिए, एक न्यूज़ ग्रुप पर एक संदेश के साथ उत्तरों को अक्सर क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर है आपके थ्रेड, जिसको थ्रेड भी कहा जाता है, T H R E A D, ठीक है, थ्रेड भी कहा जाता है। चौबीसवां प्रश्न है, इंटरनेट प्रारंभिक तौर पर इस सरकारी एजेंसी की परियोजना थी। तो पहले जो है इंटरनेट किसकी परियोजना थी? तो वह है आपके ए आरपा, ए आर पी ए, जिसको इसमें अरपा लिखा हुआ है। इंटरनेट सॉरी इंटरनेट का जो है प्रारंभिक तौर पर जो है परियोजना इसके पास दी हुई थी, आरपा के पास, advance research project agency network के पास। पच्चीसवां प्रश्न है आपके रिक्त स्थान में बताना है, प्रोटोकॉल एक वेब पेज को दूसरे वेब पेज के साथ जोड़ने का समर्थन करता है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा C H T T P, hyper text transfer protocol. छब्बीसवां प्रश्न है, एक वेब संसाधन का उपयोग करने के लिए एक पूर्ण U R L, U R L का पूर्ण रूप या फुल फॉर्म है यू यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। पूर्ण यू आर एल के पहले भाग को हम प्रोटोकॉल कहते हैं। प्रोटोकॉल किसे कहते हैं? नियमों का समूह या सेट ऑफ रूल, ठीक है। सत्ताईसवां प्रश्न है, ई व्यापार बुनियादी ढांचा किसको संदर्भित करता है? ई व्यापार बुनियादी ढांचा किसको संदर्भित करता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके डी, ई व्यापार क्लाइंट सर्वर वातावरण को और ई व्यापार नेटवर्किंग को और ई व्यापार एप्लीकेशन को ये जो है समर्थन करता है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, इंटरनेट है, इंटरनेट क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके देखिए डी, कंप्यूटरों का एक विश्वव्यापी वेब परस्पर नेटवर्क जो कि आपस में संवाद करने के लिए एक सामान्य प्रोटोकॉल का उपयोग करता है, डी। उनतीसवां प्रश्न है, इंटरनेट के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का आपके उत्तर होगा सी, कंप्यूटरों के बीच संवाद के लिए सामान्य रूप से सहमत नियमों के सेट, जिसको प्रोटोकॉल भी कहा जाता है। तीसरा प्रश्न है, आईपी पता इस समय कितने बाइट का होता है? पहला प्रश्न ही जिस सीरीज में पढ़ा था, ए चार बाइट लंबा होता है। इकतीसवां प्रश्न है देखिए, कंप्यूटर अपराध और पुराने कंप्यूटर और अपराधों के नए तरीकों में वृद्धि के क्या कारण हो सकते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए, कंप्यूटर और इंटरनेट तथा उसकी सेवाओं का विस्तार के प्रयोग में वृद्धि, यानी जिस प्रकार से डेली जो है वेबसाइट्स बढ़ रही है, जो नई नए बन रहे हैं वेबसाइट, तो उनके वृद्धि के कारण जो है ये साइबर जो साइबर जो भी अपराध हो रहे हैं वो बढ़ रहे हैं। बत्तीसवां प्रश्न देखिए, बत्तीसवां प्रश्न देखते हैं हम, ई वाणिज्य उपभोक्ता, ई वाणिज्यिक उपभोक्ता द्वारा शुरू की गई और व्यापारों को लक्षित की गई व्यावसायिक गतिविधि कौन सी है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा डी, बी टू सी, ठीक है ना, व्यापार से उपभोक्ता या बिज़नेस टू कस्टमर। तैतीसवां प्रश्न है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन के लिए कम से कम कितनी बैंडविड्थ की आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा बी, दो सौ छप्पन के, दो सौ छप्पन किलो बाइट पर सेकेंड की। चौंतीसवां प्रश्न है, मोडेम का क्या मतलब है? मोडेम का मतलब होता है या इसका फुल फॉर्म है आपका सी, मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। पैंतीसवां प्रश्न है, अपने नेट उपयोग की गति को किसके द्वारा परिभाषित किया जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा डी, के B P S, kilobyte per second. छत्तीसवां प्रश्न है, देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर, हाल ही में खोले गए पृष्ठों और चित्रों को स्टोर करने के लिए एक वेब ब्राउजर द्वारा उपयोग की गई अस्थायी स्टोरेज को क्या कहते हैं या जगह को क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए, कैश मेमोरी। सैंतीसवां प्रश्न है, देखिए इलेक्ट्रॉनिक नकद भुगतान में क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक नकद भुगतान में क्या होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके बी, एक भुगतान, एक उपभोक्ता कई इलेक्ट्रॉनिक सिक्के खरीदता है जो कि सिक्के जारी करने वाले बैंक द्वारा डिजिटल तरीके से हस्तांतरित होते हैं, यानी डिजिटली आप उसके अंदर पेमेंट को खरीदते हैं और बेचते हैं। अड़तीसवां प्रश्न है, सिक्योर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन प्रोटोकॉल के लिए प्रयोग होती है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए, क्रेडिट कार्ड के भुगतान के लिए यह प्रयोग में होती है। उनचालीसवां प्रश्न है, देखिए ई एफ टी का अर्थ क्या है या मतलब क्या है? तो इसका उत्तर होगा बी, इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। चालीसवां प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में इंटरनेट एक्सप्लोरर खोलने का सही क्रम क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, आपके स्टार्ट में जाएंगे, ऑल प्रोग्राम में दबाएंगे, उसके बाद इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करेंगे। इकतालीसवां प्रश्न देखिए, एक मल्टीमीडिया वेबसाइट पर एनालॉग वीडियो का प्रयोग करने के लिए आपको किसकी आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा बी, वीडियो कैप्चर कार्ड का प्रयोग करना पड़ता है। बयालीसवां प्रश्न है, हाइपरलिंक क्या है? सी, ग्राफिक या टेक्स्ट में किसी एक का प्रयोग कर सकता है। हाइपरलिंक जो होता है वो ग्राफिक टेक्स्ट में से किसी एक का प्रयोग कर सकता है। तैंतालीसवां प्रश्न है, वेब पेज पर एक व्हाइट स्पेस क्या होता है? सी, वेब पेज पर एक व्हाइट स्पेस होता है वो पेज को पढ़ने और प्रयोग करने में आसान बनाता है। चौवालीसवां प्रश्न है, एक web design team story board को किसके लिए प्रयोग में लेती है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ए, वेबसाइट को प्लान करने के लिए ये जो है वो प्रयोग में ली जाती हैं। पैंतालीसवां प्रश्न देखिए, अगर आप सीधे वेब पेज पर जाते हैं तो वेब पेज पर जाते हैं जो कि वेबसाइट के लिए होम पेज नहीं है तो क्या होगा? सी है आपका, आप होम पेज को प्राप्त कर सकते हैं ब्राउजर एड्रेस एरिया में डोमेन की दाईं दिशा में कैरेक्टर को मिटाकर और फिर एंटर करके, यानी जो वेबसाइट खुली हुई है आपके यहाँ पर आप जो है वेबसाइट का जो मेन एड्रेस है उसके आगे के जो भी कैरेक्टर है उसको हटा दीजिए और एंटर करेंगे तो होम पेज पर चले जाएंगे। छियालीसवां प्रश्न है, कंप्यूटर को आपस में जोड़कर जो संरचना बनती है उसको क्या कहते हैं?
इसका उत्तर होगा बी, आपके टोपोलॉजी कहते हैं। सैतालीसवां प्रश्न है, इंटरनेट किस प्रकार का नेटवर्क है? तो इसका उत्तर होगा आपके B, WAN, wide area network प्रकार का, जो पूरे विश्व में फैला हुआ है। अड़तालीसवां प्रश्न है, किस नेटवर्क टोपोलॉजी में मुख्य नोड फेल हो जाने पर पूरा नेटवर्क फेल हो जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके सी, स्टार टोपोलॉजी में। उनपचासवां प्रश्न है आपके निम्नलिखित प्रीफिक्स एक्सप्रेशन का मान क्या होगा? ठीक है ना, प्रीफिक्स का मान आपको बताना है। प्रीफिक्स का मतलब होता है किसी संख्या के अंदर पहले मान जुड़ता है फिर ऑपरेशन होता है, और पोस्ट फिक्स में क्या होता है, पहले जो है ऑपरेशन किए जाते हैं उसके बाद उसके अंदर जो है मान बढ़ता है, उसको पोस्ट फिक्स कहते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके पंद्रह। ठीक है, पचासवां प्रश्न देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू क्या होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके बी, वर्ल्ड वाइड वेब होता है डब्ल्यू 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 का फुल नेम। तो साथियों यहाँ पर हमारे जो है पूरे जो है इस टेस्ट सीरीज के पचास प्रश्न जो थे हमने क्लियर कर लिए हैं। आपको कैसा लगा ये वीडियो? आप जो है इसी प्रकार के हजार क्वेश्चन प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जल्दी से जुड़ जाइए और इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।